अब हम देखिए स्वच्छता का भियान चल रहा है पुरे देश में हर वर्ष स्वच्छ शहर की गोशना होती है लेकिन मैं देख रहा हूँ धीरे-धीरे कि कुछी शहरों ने अपनी जगा बना ली है अच्छी बात है लेकिन बाकी शहर निराश होकर के बैड़ जाएं कि ये तो उनी कोई इनाम जाने वाला है वो ही आगे बढ़ गए हम तो नहीं कर पाएंगे ये मानसिकता नहीं होनी चाहिए आप सभी मेर संकल्प करें, कि अगली बार स्वच्ठता की स्पर्धा में, आप किसी से पीछे नहीं होगे, आपके एक शहर, किसी से पीछे नहीं होगा, यह संकल्प कर सकते हैं और नहीं कर सकते। मैं तो कहूगा हमारे हरदीप पुरी जी को हम यह भी कोशिश कर सकते हैं कि जो स्वच्छ शहर है उनको तो इनाम देंगे यह देंगे उनको तो रेकिनाइज करेंगे सन्मानिज करेंगे लेकिन जो अच्छा होने का सबसे ज्यादा प्रयास कर रहे हैं कि उनको भी हम रेकिनाइज करें और जो बिल्कुल आग बन करके बैठ गए हैं कुछ करना ही नहीं है उनकी सुची भी निकाले और उन राज्यों में अडिर्टाइजमेंट करें कि देखिए इस राज्ये के तीन शहर हैं वो इस स्वच्छता में कुछ नहीं कर रहे हैं तो ज कि आप सिर्फ स्वच्छता को साल भर के कारकम की कर रूपें न लें कि आप हर महिना बौड के बीच हर बौड के बीच स्वच्छता की स्परणायाइज कर सकते हैं क्या जूरी बना करके इस महिने में कौन सा बॉर्ड सबसे ज़्यादा स्वच्छता का इनाम लिए अगर शहर के बॉर्डों में कॉंपुटिशन होगी बॉर्ड के काउंसिलर्स के बीच में स्वर्धा होगी तो उसका cumulative effect, total जो effect है वो पूरे शहर का रूप बदलने में काम आएग और इसलिए मैं तो चाहूंगा दूसरा जैसे स्वच्छता का के महत्वा है, सवंदरिय करन भी, beautification ये भी मैं तो चाहता हूं, दुनिया में beauty competition होती है, जो होती है वो होती है, मुझे उसमें कुछ कहना नहीं है, लेकिन क्या हम हमारे नगर में बॉर्ड beauty competition कर सकते हैं क्या? कौन सा वोर्ड सबसे ज़्यादा beautiful है? सफाई का parameter हो सकता है, सवंदरिय की तुरुष्टी से किये गए initiative का parameter हो सकता है, हर नगर अपना विक्सित करें, जूरी बनाएं.